हाई गाईस विल्कम बैक टूब मैं यूटूब चैनल कैसे हूँ आप सब आई होफ आप सब अच्छे होंगे तो ये वीडियो भाई दूजवाले दिन का है तो उस दिन भाई आया था अपने दोस्तों के साथ तो मैं यहाँ पर भाई के तिलग कर रही हूँ और फिर उसके द तिलग मैं कर रही हूँ उनका आने का कोई प्लान नहीं था मैं जिस दिन भाई दूज था उसी दिन उसको काल की थी तो नहीं था घर पे तो फिर थोड़ा से लेट में आया है वो और फिर हम लोग यहाँ पर उसके तिलग कर रहे हैं तो इसके बाद फिर जब नीनी और बा अबू को तिलग लगा रही है और उनका पूजा कर रही है तो हमने अपना भाई दोज मना लिया है आप लोग कैसे मनाए हूँ अपना भाई दोज कमेंड करके जरूर बताना और इसके बाद फिर हम लोग मामा गाउ जाएंगे यानि कि मेरे मामा ससुरगा है इनके मामा गा जाएंगे और तिलग लग कर ले बाबू का उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे गाउं तो यहाँ पर बाबू अपने दीदी को मिठाई कि ला रहा है तो पूजा हो चुका है और यहाँ पर अम्मा पापा और सक्छम जा रहे हैं उसके बाद फिर हम लोग भी जाएंगे तो यहाँ पे उलग जा रहे हैं उसके बाद हम लोग भी रेडी हो चुके हैं अब यहाँ पे हम लोग भी जाएंगे तो यहाँ पे आंस रेडी हो चुका है और नीनी भी यहाँ पे रेडी हो चुकी है तो चलो चलते हैं फिर आप से गौज आकर फिर मिलेंगे तो हम यहां पर पहुच चुके और हमें आए बहुत टाइम हो चुका था लेकिन हम वीडियो है बनाए थे तो यह रात हो चुका था तो रात को फिर नीनी बोली की मामी वीडियो बनाते हैं सब को करके तो हम लोग यहां पर वीडियो बना रहे हैं और फिर इसके बाद फिर खाना बनाएंगे और खाना खाने के बाद फिर नौधा सुनने जाएंगे तो यह सब है जो वो मेरे मामा की बेटिया है और फिर मैं यहाँ पे कीचन में आ चुकी हूँ तो यहाँ पे मामी का कीचन बहुत ही अच्छा था एक तमचोलब छोटा सथा कीचन बहुत ही अच्छा था मतलब सहर जैसे पूरे फैसलेटी था कीचन में इससे ही छोटा वाला कीचन बहुत ही अच्छा रहता है और मैं यहाँ पे बना रही हूँ सबजी कुंदरू की सबजी बना रही हूँ उसको ना खड़ी खड़ी तल रहे है जो कि मैं फर्स टाइम तल रही हूँ क्योंकि हम लोग यहाँ पे घर में नई बना हैं वैसे एक बार भी और मामी बनाती है तो बोली कि बना के देखो अच्छा लगता है बन अच्छा से बनता है और सिकर के तो हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं तो जलो आप लोगों को वी दिखाती हूं यह देखो यहाँ पे मैं बना रही हूं कुंदरू की सबची तो फिर रात को खाना खा के फिर हम लोग जाएंगे नाओ धर सुनने तो आपको ओरिजिनल आडियो सुनाएंगे वहाँ पर वाई सुवार करें पारवती सबावाद पारवती सबाव पारवती सबाव पिया हो हो ही फिर ये नेक्ष्ट दे का वीडियो है हम लोग रात को आप बहुत लेट आए थे तो सो गए थे फिर ये मॉर्निंग का है तो मैं यहाँ पर न चोटी सी एक नीनी थी अंस जित्ता बड़ी थी तो उसी का कपड़ा पहना दी हूँ अंस को बहुत अच्छा दिख रहा था लड़की जैसे आप लोग बताना कैसे दीख रहा है यांस कमेंट करके मुझे तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है और उसके बाद फिर हम लोग घर आ जाएंगे यहां पर हम लोग बस का वेट कर रहे हैं क्योंकि वो लोग हमें दा छोड़ के साम को ही घर आ गए थे पापा दुनम और फिर हम लोग यहां पर बस से जाएंगे तो बस में वैट कर जाएंगे तो बस का वेट कर रहे हैं यहां पर उसके बाद फिर हम लोग घर जाएंगे अब ये है मामा का दुकान उनका हाड़ वेर का दुकान है तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताना है थाइंक्यू फूर वाचिंग मिलते हैं आप से अपने ने